वीडियो में दी गई जानकारी सार्वजनिक स्रोतों और सोशल मीडिया से ली गई है, जिसके अंतर होने की संभावना है, इसलिए आप मंडी भाव पता करके ही फसल बेचने के लिए लेकर जाएं। किसान को किसी तरह की हुई हानि चैनल और ऑनर की जिम्मेदारी नहीं होगी। दोस्तों, मंडियों में धान की आवक शुरू होते ही रेट निकल कर आने लगे हैं। तो जिन वैरायटियों के रेट निकल कर आए हैं उसमें से सुगंधा RH10, RH14, 1718, ग्यारह, इक्कीस, 1509 और 1401 वैरायटियों के धान की रेट दोस्तों मंडियों में निकल कर आई है। किस मंडी में क्या रेट चल रहे हैं धान के, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे हरियाणा मंडी के भाव, यूपी के, एमपी के, राजस्थान के और पंजाब के मंडियों के भाव क्या रहे हैं। तो आप इस आधार पर जान सकते हैं कि आपके आसपास क्या मंडियों के भाव मिलने वाले हैं। जो मंदी आई है उसकी बात करेंगे, जो तेज़ी हुई है वो सब हम बताने वाले हैं। लेकिन अभी ज़्यादा आवक नहीं हो रही है, तो जो मूल्य जिस मंडी के निकल कर आ रहे हैं उसी को आपको यहाँ पर जानने को मिलेगा। बात करते हैं हरियाणा मंडी से और ख़त्म करेंगे यूपी, एमपी और राजस्थान की मंडियों तक। तो अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब जो है इस चैनल पर मंडी भाव भी आपको समय पर मिलते रहेंगे और आप अपने नज़दीकी मंडियों के भाव पता करके अपनी आवक को बिक्री कर सकते हैं और टाइम पर बिक्री करेंगे तो अच्छा रेट भी आपको मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश, आप देख रहे हैं agriadvise. दोस्तों, हम बात करने वाले हैं हरियाणा मंडी की। तो हरियाणा मंडियों के ज़्यादा मंडियों के रेट निकल कर आए हैं, इसलिए सबसे पहले मैंने शामिल किया है। तो जो टोहाना मंडी है इसमें 1509 की हाथ से कटाई वाली की आवक का रेट पता चला है, जो पैंतीस सौ साठ रुपये आज की मंडी के रेट रहे हैं लगभग। इसमें सत्तर रुपये पिछले दिनों के मुकाबले मंदी आई है। चीका मंडी के जो पी आर चौदह वैरायटी है उसके रेट निकल कर आए हैं, तेईस सौ रुपये के आसपास बिका है, जो पिछले समय से अस्सी रुपये डाउन यानी अस्सी रुपये मंदी के साथ बिक्री देखने को मिली है। वहीं घरौंडा मंडी में पी आर चौदह का रेट निकल कर आया है तेईस सौ अस्सी रुपये, जो लगभग पुराने रेट पर ही आज भी बिका है। कैथल मंडी में सत्रह सौ अट्ठारह वैरायटी के छत्तीस सौ पचास रुपये के आसपास रेट रहे और 1509 जो कंबाइंड से कटकर आया था वो तैंतीस सौ पचहत्तर रुपये के आसपास बिका है, जिसमें साठ रुपये की गिरावट देखने को मिली है। और 1509 की जो हाथ से कटाई करके आए हैं वो छत्तीस सौ रुपये के आसपास मिले हैं, जिसमें मामूली सी यानी पच्चीस रुपये की गिरावट देखने को मिली है। तो आवक जिस हिसाब से बढ़ रही है उसी हिसाब से धान की गिरावट लगातार देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं है कि हर जगह गिरावट हुई है, कुछ मंडियों में जहां पर आवक अभी अच्छी नहीं है या शॉर्टेज रही या डिमांड ज़्यादा हुई है वहां पर रेट बढ़े भी हैं। तो ये तो मंडियों में चलता ही रहता है, किसी दिन आपको डाउन रेट मिलेंगे तो किसी दिन थोड़े बहुत रेट बढ़ते हुए भी नज़र आएंगे। अगली मंडी हम बात करेंगे नरेला की। नरेला में 1509 जो हाथ से कटाई का धान है वो छत्तीस सौ इक्कीस रुपये के आसपास बिका है, इसमें किसी तरह की तेज़ी और मंदी देखने को नहीं मिली है। निर्घू मंडी में जो है 1509 जो कंबाइंड से कटकर आया है वो चौंतीस सौ रुपये के आसपास रेट रहा है और किसी तरह की तेज़ी मंदी देखने को यहाँ पर भी नहीं मिली है। लेकिन यहाँ पर पी आर चौदह का जो रेट रहा है वो इक्कीस सौ रुपये रहा है। गोहाना मंडी जो पंद्रह जीरो नौ कंबाइंड से कटकर आया है वो बत्तीस सौ सत्तानबे रुपये देखने को मिली है, जिसमें दो तीन रुपये की गिरावट देखने को मिली है। पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई करके आया था वो पैंतीस सौ सत्तावन रुपये के रेट मिली है, इसमें पच्चीस एक सौ पच्चीस रुपये की गिरावट मिली है, यानी काफ़ी ज़्यादा डाउन रेट पर यहाँ पर धान बिका है। रतिया मंडी में धान जो है पंद्रह जीरो नौ कंबाइंड से जो कट कर आया था चौंतीस सौ छियालीस रुपये के आसपास बिका है और इसमें किसी तरह की तेज़ी मंदी देखने को नहीं मिली है। नरवाना मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था तैंतीस सौ पच्चीस रुपये रहा और ये पच्चीस रुपये की गिरावट के साथ में बिका है। समलखा मंडी में धान जो कंबाइंड से कटकर पंद्रह जीरो नौ आया था वो बत्तीस सौ रुपये के आसपास बिका है। वहीं हाथ से कटाई करके जो पंद्रह जीरो नौ की वैरायटी आई थी वो पैंतीस सौ अस्सी रुपये के आसपास बिका है, जिसमें एक सौ बीस रुपये की भारी गिरावट देखने को मिली है। सिरसा मंडी की बात करें तो पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था पैंतीस सौ पचास रुपये में बिक्री हुई है, जो एक सौ पच्चीस रुपये की गिरावट के साथ में बिका। जीत मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था तैंतीस सौ नब्बे रुपये में बिका, जो साठ रुपये तेज़ी के साथ बिका। और हाथ से कटाई करके जो पंद्रह जीरो नौ मंडी में आया था वो छत्तीस सौ सत्तर रुपये के आसपास बिका है, जिसमें चौंतीस पैंतीस रुपये की तेज़ी देखने को मिली है। वहीं जुलाना मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है उसके रेट निकल कर आए हैं चौंतीस सौ रुपये में बिका है, जिसमें किसी तरह की तेज़ी मंदी देखने को नहीं मिली है। निसिंग मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है तैंतीस सौ पचहत्तर रुपये के आसपास बिका है, जिसमें पचहत्तर रुपये की तेज़ी देखने को मिली है। वहीं पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई करके आया था वो छत्तीस सौ रुपये में बिका है, जिसमें पचास रुपये की तेज़ी देखने को मिली है। परवल मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कटकर आया है इकतीस सौ तीस रुपये के आसपास बिका, जो बीस रुपये मंदी के साथ में बिका। और हरियाणा मंडी और जो हाथ से कटाई करके चौंतीस सौ इकहत्तर रेट रहा, जो साठ रुपये मंदी के साथ में बिका है। अब ये तो रही हरियाणा मंडी के भाव। अब बात करते हैं पंजाब मंडी के भाव। तो पंजाब मंडी में जो अमृतसर के भाव रहे वो कुछ इस प्रकार से रहे, यानी बासमती सत्रह सौ अट्ठारह जो कंबाइंड से कटकर आया है पैंतीस सौ अट्ठासी रुपये के आसपास बिका है और किसी तरह की तेज़ी मंदी नहीं देखने को मिली है। वहीं जैतो मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कटकर आया है पैंतीस सौ तीस रुपये भाव रहा। गिदड़वाहा मंडी में पंद्रह जीरो नौ का पैंतीस सौ दस रुपये रेट रहा। फतेहगढ़ चुरिया मंडी में जो है ग्यारह इक्कीस का भाव छत्तीस सौ छियालीस रुपये रहा। वहीं हाथ से कटाई के साथ में जो आया वो सैंतीस सौ अट्ठाईस रुपये के आसपास रहा है। नाभा मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई के साथ आया वो छत्तीस सौ पचास रुपये रहा। खरौनी मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कटकर आया है पैंतीस सौ रुपये के आसपास बिका है और यानी पंचानबे रुपये की मंदी यहाँ पर देखने को मिली है। वहीं हाथ से कटाई करने वाली वैरायटी 1509 का रहा पैंतीस सौ नब्बे रुपये, जिसमें किसी तरह के रेट मंदी और तेज़ी देखने को नहीं मिली है। जड़ियाला मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है पैंतीस सौ बीस रुपये रहा। और ये तो रहे पंजाब की मंडियों के भाव। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ प्रमुख मंडियों के भाव पे, जहां पर धान की आवक आना शुरू हो गई है। दादरी मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई करके आया था पैंतीस सौ रुपये के आसपास रहा और सत्रह सौ अट्ठारह वैरायटी का चौंतीस सौ इकतीस रुपये के आसपास बिका है। वहीं हनुमानगढ़ में पी आर चौदह इक्कीस सौ रुपये में बिका और पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था चौंतीस सौ इकहत्तर के आसपास बिका। कोटा मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था बत्तीस सौ इकतीस रुपये रहा और सुगंधा अट्ठाईस सौ एक रुपये रहा और सत्रह सौ अट्ठारह जो है पैंतीस सौ छियासी रुपये के आसपास बिका है। बिलासपुर मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कटकर आया था इकतीस सौ रुपये में बिका है। पंद्रह जीरो नौ जो है हाथ से कटाई करने वाला पैंतीस सौ रुपये में बिका, सौ रुपये की मंदी देखने को मिली। वही सुगंधा अट्ठाईस सौ ग्यारह रुपये में बिका, चालीस रुपये की मंदी देखने को मिली है। और सरबती धान के रेट रहे चौंतीस सौ बीस रुपये, जिसमें किसी तरह की तेज़ी मंदी देखने को नहीं मिली है। बूंदी मंडी में पंद्रह जीरो नौ का कंबाइंड से जो कटकर आया था बत्तीस सौ पचहत्तर रुपये में बिका है, पचहत्तर रुपये मंदी देखने को मिली है। वहीं सुगंधा अट्ठाईस सौ इक्कीस रुपये में बिका है, इक्कीस रुपये में बिका है, उनतीस रुपये की मंदी देखने को मिली है। सत्रह सौ अट्ठारह का भाव रहा तीन हज़ार रुपये, जिसमें जो गीला धान है उसका रेट निकल कर आया है। शिकारपुर मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई करके आया था पैंतीस सौ इक्कीस रुपये में बिका है। चंदौसी मंडी में जो यूपी में पड़ती है वहाँ की बात कर रहे हैं, पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है बत्तीस सौ रुपये रहा है और RH10 का रेट रहा है पच्चीस सौ रुपये। गुलावठी मंडी में पंद्रह जीरो नौ का रहा रेट पैंतीस सौ रुपये। वहीं जहांगीराबाद पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है वो पैंतीस सौ रुपये में बिका है। बुलंदशहर में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है पैंतीस सौ सत्तावन रुपये रहा है। सुगंधा का सत्ताईस सौ पचास रुपये रहा है। खैर मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया बत्तीस सौ रुपये में बिका और हाथ से कट कर आया था वो पैंतीस सौ रुपये में बिका है। सुगंधा धान का यहाँ पर रेट रहा है अट्ठाईस सौ रुपये और सरबती धान का रेट रहा है पच्चीस सौ इकतालीस रुपये। हाथरस में पंद्रह जीरो नौ जो हाथ से कटाई करके आया था पैंतीस सौ रुपये में बिका है, सौ रुपये की मंदी देखने को मिली है। सुगंधा धान अट्ठाईस सौ रुपये रेट में रहा। और खुर्जा मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया था पैंतीस सौ रुपये में बिका है और सिकंदराबाद में पंद्रह जीरो नौ जो है पैंतीस सौ बीस रुपये में बिका है। अलीगढ़ में पंद्रह जीरो नौ पैंतीस सौ सत्तर रुपये में दे बिका है, जो साठ रुपये मंदी के साथ बिका है। बाहजोई मंडी में RH10 जो है छब्बीस सौ रुपये में बिका है। कोसी कला मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया बत्तीस सौ पचास रुपये में बिका। डाबरा मंडी में पंद्रह जीरो नौ जो कंबाइंड से कट कर आया है इकतीस सौ पचासी रुपये में बिका है और चालीस रुपये मंदी देखने को मिली है। अब लास्ट मंडी की बात करते हैं संभल की। यहाँ पर 1509 जो कंबाइंड से कट कराया था इकतीस सौ रुपये में बिका है और RH10 जो है पच्चीस सौ रुपये में देखने को मिला है आज का रेट, जिसमें पचास रुपये की मंदी देखने को मिली है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो जानकारी दी है उस आधार पर आप अपनी मंडियों के रेट देख सकते हैं, बाकी थोड़ी बहुत अंतर हो सकते हैं। तो जब भी आप अपने मंडियों में आवक ले जाएं, अपने मंडी में रेट पता करके ही जाएं, क्योंकि लगातार मंडियों के रेट डाउन हो रहे हैं तो हो सकता है जब आप पहुंचे तो आपको इतने रेट ना मिलें, रेट एकदम डाउन हो सकते हैं। जैसे कहीं कहीं पर देखा है कि एक सौ पच्चीस रुपये तक भी रेट डाउन हुए हैं। तो ज्यों ही आवक बढ़ती जाएगी, आपको पता है कि मंडियों में रेट डाउन होते रहते हैं, तो आपको अपनी नज़दीकी मंडी में जा कर के पहले रेट ज़रूर पता कर लेना चाहिए, उसी आधार पर आवक को पहुँचाना चाहिए, वह, वह नहीं तो आपका नुकसान हो सकता है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतनी ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।